ये congress देश को आजादी देने वाली पार्टी है, मौलाना आजाद की पार्टी है, महात्मा गांधी की पार्टी है। उन्होंने गोरों से आजादी दी थी और तुम Indore वालों अब काले अंग्रेजों से इस देश को निजात दिलाओगे, इन चोरों से, इन चोर चौकीदारों से इस देश को निजात दिलाओगे।
मोदी जी काले अंग्रेज हैं और सोनिया जी हिंदुस्तानी है, ये कहां का न्याय है? मोदी जी काले अंग्रेज हैं, मोदी जी काले हैं तो क्या हुआ, दिल वाले हैं। मोदी जी काले हैं तो क्या हुआ, गरीबों के रखवाले हैं। और मोदी जी काले हैं तो क्या हुआ, तेरे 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 चाहने वाले हैं। पूरा हिंदुस्तान के चाहने वाले हैं मोदी। मोदी को हिंदुस्तान प्यार करता है और हिंदुस्तान को मोदी प्यार करता है। इसलिए आप मोदी जी को काला अंग्रेज कह के यह अपमान केवल मोदी जी का नहीं है, यह अपमान समस्त हिंदुस्तान का है। सिद्धू जी और congress पार्टी अपने इटालियन रंग पे ना इतना गुमान कर, तेईस तारीख को ये इटालियन रंग भी उतर जाएगा। क्वात्रोची का रंग सही है, बाकी हम और आप तो काले अंग्रेज हैं। ये क्वात्रोची मामा सही, क्रिस्टियल मिशेल का रंग सही, एंडरसन का रंग सही, और मोदी जी काले अंग्रेज हैं।
सिद्धू एक ऐसे व्यक्ति का नाम है जो संगत से गुण होत है, संगत से गुण जात। राहुल गांधी के संगत में उन्हें ऐसी चीजें दिखाई दे रही है। मैं दिमागी दिवालियेपन तो नहीं कह सकता सिद्धू को, लेकिन ये जरूर कह सकता हूं कि देश तोड़ने वालों के साथ रहते रहते जो राहुल गांधी देश को टुकड़े टुकड़े करने वालों के साथ देते देते अब इन्हें देश की स्थिति और परिस्थिति में समझ में नहीं आ रहा है गोरा कौन है, काला कौन है। अरे मोदी तो आज देश का राष्ट्र राष्ट्रभक्त है, उनकी <clears throat> राष्ट्रभक्ति पर कोई प्रश्न चिन्ह नहीं करा कर सकता। लेकिन सिद्धू देश को तोड़ने वालों में से एक है। कटिहार आकर के आज़ाद भारत में हिंदू मुसलमान का नारा देने वाला सिद्धू ही थे। ये राहुल गांधी के इशारे पर देश को तोड़ने की साजिश कर रहे हैं। जो कटिहार में आके मुसलमानों को कहा चौंसठ प्रतिशत हो तुम एक हो जाओ, ये सिद्धू देश को तोड़ने की साजिश जगह जगह कर रहे हैं।
वो अपनी पार्टी की मान्यता बचाने के लिए ये संघर्ष कर रहे हैं और कुछ नहीं।
सर सिद्धू ने है कि congress पार्टी ने महात्मा गांधी और इन लोगों ने मिलकर गोरो अंग्रेजों से तो आज़ादी दिला दी लेकिन
देखो सिद्धू देखो सिद्धू साहब अभी तक लाफ्टर शो कर रहे थे। इस लाफ्टर शो के हैंगओवर से वो अभी भी बाहर नहीं निकल पा रहे हैं और उनकी सभाओं में भी जो है उसी तरह का जो है वो मजाक और उसी तरह का लाफ्टर दिखाई पड़ता है। तो ज़रा उस उस हैंगओवर से बाहर निकले और अब वो congress पार्टी के नेता हैं। congress पार्टी के संस्कार तो उनमें अभी जितने भी आए हैं वो तो दिखाई पड़ रहे हैं, लेकिन उसके साथ ही साथ मुझे लगता है कि अभी उस लाफ्टर शो वाले उस रास्ते से भी अभी वो बाहर नहीं निकल पाए।
जी।